हरे कृष्णा, Srila Prabhupada की जय। पिछली बार हम देख रहे थे कैसे Srila Prabhupada जी ने अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत की स्थापना करी और कैसे जो iskcon के सात उद्देश्य हैं, सेवन पर्पसेस ऑफ iskcon, उनके ऊपर प्रभुपाद जी ने बहुत अच्छे से लिख डाला, संकलन कर दिया कि iskcon का उद्देश्य क्या रहेगा। और धीरे धीरे iskcon में भक्तों का ज्ञान तत्व के बारे में बढ़ने लगा। विशेष रूप से हमने चर्चा किया कैसे कुछ लोग आगे आके सेवा के लिए उत्सुक होने लगे। और हम चर्चा कर रहे थे हावर्ड वैली और कीथ नामक जो भक्त थे वो कैसे उत्साह दिखाने लगे और प्रभुपाद जी के कमरे को कहीं चित्रों से सजा दिया जो वो भारत से लेके आए थे। आगे जाके चर्चा करते हैं, इनमें से जो कीथ नामक व्यक्ति व्यक्ति थे उनका बहुत इच्छा हुआ प्रभुपाद जी की कुछ कुकिंग में सहायता करने का। तो हमेशा अनेक प्रकार के व्यंजन बनाते और प्रभुपाद जी का जो ये कुकिंग का जो जिम्मेदारी था, जितने भी गेस्ट आते थे वो संभालने लगे। एक दिन कीथ कुकिंग कर रहे थे, भोजन पका रहे थे, उस समय प्रभुपाद जी उनके पास में आके खड़े हो गए। और सोचिए स्वामी जी को इतना गर्व, उन दिनों प्रभुपाद को प्रभुपाद नहीं बोलते थे, स्वामी जी बोलते थे। तो स्वामी जी को इतना गर्व हो रहा था कि देखो एक स्टूडेंट फाइनली कृष्ण भक्ति की सेवाओं में रुचि ले रहा है। तो स्वामी जी कीथ के पास आके खड़े हो गए और कीथ देख रहे हैं, और जब कीथ देख रहे हैं, प्रभुपाद जी देख रहे हैं, तो कीथ तभी प्रभुपाद जी से, स्वामी जी से पूछे, क्या मैं आपका शिष्य बन सकता हूं क्या? स्वामी जी बड़े उत्साहित हो गए। पहला व्यक्ति विदेश में, अमेरिका में ऐसा प्रश्न पूछ रहा है कि शिष्यत्व, उनको शिष्य बनना है। स्वामी जी बोले आपका नाम मैं कृष्ण दास रखूंगा। तभी स्वामी जी बोले जल्द ही, तभी प्रभु प्रभुपाद जी को आइडिया आया और वो बोले कि हम जल्द ही एक इनिशिएशन सेरेमनी करेंगे, दीक्षा समारोह करेंगे। अभी आप देखिए अमेरिका के लोगों के लिए दीक्षा समारोह कुछ ज्ञान नहीं है उनको। और उन्होंने कीथ को बोला कि मैं जल्द ही आपको बताऊंगा ये दीक्षा समारोह क्या होता है, लेकिन पहले आप सब लोग जप माला की तैयारी कीजिए। बोलते हैं कीथ उसी दिन एक स्टोर में गए, वहां से कुछ लकड़ी के आधे इंच के जो मोती थे वो ले लिए और एक रस्सी सी ले ली, धागा ले लिया जिसमें उन मोतियों को पिरोएंगे। और स्वामी जी ने बोला कि देखो एक माला में 108 मोती होने चाहिए। अभी देखिए दीक्षा की बात आ गई, लेकिन भक्तों को यह भी नहीं मालूम कि एक माला में कितने मोती होते हैं और माला पे जप करना क्यों महत्वपूर्ण है।
स्वामी जी ने बताया, जप करिए, माला पे करिए और मोती को पकड़ के कीजिए, क्योंकि मोती को पकड़ने से आपका सेंस ऑफ टच, जो स्पर्श करना, कि जब जब करना चाहिए तो सारी की सारी इंद्रियां भगवान की सेवा में संलग्न होनी चाहिए। तो जिह्वा से हम नाम कीर्तन करते हैं, जप करते हैं, बोलते हैं, कान से सुनते हैं, आंखों से भगवान को देखते हैं, मोती हाथ में जब पकड़ते हैं तो हमारा स्पर्श का जो, जो स्पर्श शक्ति है वो भगवान की सेवा में लगती है, तो ध्यान लगाना आसान हो जाता है। तो प्रभुपाद जी ने ये सब ज्ञान दिया। फिर शिष्य ने पूछा 108 मोती ही क्यों? स्वामी जी बोले क्योंकि 108 प्रमुख उपनिषद हैं, सभी उपनिषदों का सार है भगवान का नाम जप करना। 108 प्रमुख गोपियां हैं, सभी गोपियों का एकमात्र कॉमन चीज है भगवान का नाम जप करते हैं, तो उनके स्मरण में 108 मोती हैं। अभी दीक्षा की बात आ गई तो जो दो लोग दीक्षित होने वाले हैं उनको दीक्षा की प्रतिज्ञाएं लेनी पड़ेंगी, लेकिन उनको तो मालूम ही नहीं कि दीक्षा की प्रतिज्ञा क्या होती है। लेकिन प्रभुपाद जी बोलते हैं दीक्षा में कम से कम कुछ मालाएं प्रतिदिन जप करनी चाहिए, वो आपको हम बताएंगे, स्वामी जी बता रहे हैं। लेकिन उन दिनों सिलेक्शन का कोई स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया नहीं है, जो आ गया सो आ गया। ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा लिस्ट ये क्राइटेरिया है, इतने साल से जप होना चाहिए, चार नियम इतने साल से पालन करना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। वहां पे एक व्यक्ति थे स्टीव नामक, बोले जो कुछ स्वामी जी बोलते थे मैं ऑलरेडी कर रहा था, लेकिन जब दीक्षा की बात आई मैं घबरा गया, मैं समझ गया दीक्षा यानी एक जीवन भर का कमिटमेंट है, और मेरे तो अंदर अभी भी स्वतंत्र रहने की इच्छाएं थी, तो मेरे को दीक्षा से थोड़ा सा हिचकिचाहट थी, इच्छा नहीं हो रही थी। तो स्वामी जी के जितने विद्यार्थी थे उन दिनों में जो भी मित्र बने थे युवा पीढ़ी के, सबका अलग-अलग राय था दीक्षा लेनी है या नहीं लेनी। कुछ लोग के लिए एक कुछ बड़ा पार्टी होने वाला है, कुछ लोग के लिए एक नया फेस्टिवल होने वाला है, कुछ लोग के लिए एक सिंसियर कमिटमेंट होने वाला है। सब अलग-अलग सोच रहे हैं। बोलते हैं सब लोग अपनी अपनी मालाएं बना रहे थे, और विशेष रूप से वैली और हावर्ड जो प्रभुपाद जी के शुरू के कुछ उत्साहित शिष्यों में से थे, वो आपस में एक दिन बात कर रहे थे। तो वैली बोलते हैं मुझे लगता है ये दीक्षा केवल एक फॉर्मेलिटी है, वैसे भी हम स्वामी जी को अपना गुरु तो मान ही चुके हैं, दीक्षा को तो ठीक है, है करना है तो वो भी कर लेंगे। हावर्ड बोले लेकिन फिर भी इसका मतलब क्या है, क्या जरूरत है इस चीज का जब हम ऑलरेडी स्वामी जी को अपना गुरु मान चुके हैं।
वैली बोले पता नहीं, लेकिन भारत में सब लोग लेते हैं, हमने सुना है भारत में ये कॉमन चीज है, आपको नहीं लगता आपके भी गुरु होने चाहिए? हॉवर्ड बोले पता नहीं, लेकिन स्वामी जी अच्छे लगते हैं हमको, स्वामी जी की तो शिक्षाएं भी अच्छी अच्छी लगती हैं, तो चलो हम भी ले लेते हैं, पता नहीं लेकिन दीक्षा से हमारी परिस्थिति में क्या अंतर आएगा। तो ऐसा कंफ्यूजन उनके मन में चल रहा है। वैली बोले चलो फॉर्मेलिटी के रूप में ही ले लेते हैं। ऐसे चर्चाएं करते हुए कुछ दिन बीत गए। 8 सितंबर का दिन आ गया। 8 सितंबर 1966 जन्माष्टमी का दिन था। और आपको याद हो स्वामी जी ने पिछली जन्माष्टमी जलदूत नामक जहाज के अंदर उधर के कैप्टन पांड्या के साथ, उनके परिवार के साथ, जहाज में जो कुछ भी कर्मचारी थे उनके साथ जन्माष्टमी मनाई थी। आज वो पहली बार अमेरिका में अच्छे से जन्माष्टमी मनाने का मौका मिल रहा है। प्रभुपाद जी ने घोषणा कर दी अपने शिष्यों, अपने शिष्य तो नहीं थे, जो विद्यार्थी मित्र बनाए थे, बोले हम जन्माष्टमी मनाएंगे, सब लोग पूर्ण रूप से उपवास करेंगे, पूरा दिन भगवान का नाम जप, कथा, सेवा इत्यादि में बिताएंगे। और स्वामी जी ने बोला अगर उपवास करते हुए कमजोरी महसूस हो तो चिंता मत करना, मैंने किचन के पास थोड़ा फल रखा है, आप जाके थोड़ा फल ग्रहण कर लेना, लेकिन हो सके तो पूर्ण रूप से उपवास करो। भारत में ऐसी प्रथा है, यहाँ तक कि हिंदू ही नहीं कहीं मुस्लिम भी जन्माष्टमी मनाते हैं, ऐसा प्रभुपाद जी 1966 में अपने शिष्यों को बताने लगे। सुबह 6 बजे का समय था जन्माष्टमी का। स्वामी जी स्वयं अपने कमरे से निकल के आए और जैसा कि एवरीडे क्लास तो होता ही था, लेक्चर कथा होती थी, तो सब लोग कथा सुनने के लिए आए। जो भी 10-12 लोग थे कथा सुनने आए। और तभी स्वामी जी गीता में से कथा करने लगे। तो जब गीता में से कथा करने लगे उन दिनों बोलते हैं स्वामी जी डॉक्टर राधा कृष्ण के जो गीता के अनुवाद थे उसमें से पढ़ते थे, क्योंकि प्रभुपाद जी बोले कि उनकी अनुवाद तो 99% अच्छे हैं, कुछ बोलते हैं 90% अच्छे हैं। थोड़ा तात्पर्य प्रभुपाद जी को पसंद नहीं थे, लेकिन अनुवाद बड़े अच्छे लगे, बोले पढ़ सकते हैं। उस समय उनके एक स्टूडेंट थे, वो हाथ ऊपर किए और बोले स्वामी जी आज आप कुछ अपनी गीता के अनुवाद है उसमें से पढ़ के सुनाइए। देखिए अभी शिष्यों की आत्मीयता पढ़ रही, बढ़ रही है अपने गुरु के साथ, वो अपने गुरु के शब्दों को सुनना चाहते हैं। तो प्रभुपाद जी थोड़ा हिचकिचाए, थोड़ा हेजिटेशन था, थोड़ा शाइनेस था कि अपनी पुस्तक से कैसे पढ़ें, लेकिन फिर उन्होंने अपने एक स्टूडेंट, रॉय नामक स्टूडेंट था, उनको भेजा, जाओ मेरे कमरे में जाओ और जो मेरे गीता के मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं, जो मैंने अनुवाद।
पे टिप्पणी किया, दीक्षा क्या होती है, और वो वर्शिप करना शुरू करते हैं। Guru is worship like God. जैसे ही ये शिष्य लोग, स्टूडेंट लोग सुने, वो घबरा गए, क्योंकि कई हफ्तों से प्रभुपाद जी की कथाएं सुन रहे थे और जब से सुन रहे थे उन्होंने यही सुना था कि स्वामी जी बहुत ही गुस्सा होते हैं अगर कोई व्यक्ति अपने आप को भगवान बोलता है। तो ये जो हावर्ड और वैली सोचने लगे, देखिए उन दिनों कीथ नामक जो उत्साहित भक्त थे वो अस्पताल में एडमिट थे किसी कारण से। तो जो हावर्ड और वैली थे ये सोचने लगे कि लेक्चर में तो कुछ और बोलते थे, अभी करने को कुछ और बोल रहे हैं। ये, ये बात हम सबको समझनी चाहिए कि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम लेक्चर में कुछ सुनते हैं और व्यक्तिगत रूप में अगर कुछ एक्सपेक्टेशन हो तो हमारी श्रद्धा टूटने लगती है। तो वैली और हावर्ड का भी ऐसा ही हो गया, वो आपस में चर्चा करने लगे। वैली बोले अरे मैं तो पूर्ण रूप से कंफ्यूज हो गया। हावर्ड बोले मैं दीक्षा नहीं लेने वाला, ये तो स्वामी जी ने एक बॉम्ब ही छोड़ दिया हमारे ऊपर, क्योंकि इतने समय से लेक्चर दे रहे थे कि अगर कोई व्यक्ति अपने आप को गॉड बोलता है तो वो गॉड नहीं डॉग है, G O D God, D O G dog. तो स्वामी जी इतना बोलते थे और आज बोल रहे हैं कि आज से आप गुरु की उपासना करेंगे भगवान के रूप में। तो इस प्रकार से जब कंफ्यूजन हो रहा था तो उन्होंने बोला चलो ऐसा करते हैं, कीथ से पूछते हैं, कीथ स्वामी जी से बहुत क्लोज हैं, उनके पास जाके उनकी क्या राय है, क्योंकि ये दोनों शर्मा रहे थे कि स्वामी जी से ये प्रश्न कैसे पूछें। वो कीथ के पास गए और कीथ को पूरा बताया कि जन्माष्टमी कैसे हम फॉलो कर रहे हैं, प्रभुपाद जी ने कैसे करने को बोला है स्वामी जी ने, और फिर कीथ के सामने बताया कि हमें ऐसा डाउट हो गया है। कीथ ने बोला जब भी डाउट हो डायरेक्ट स्वामी जी से पूछ लो। तो हम सबको ये जानना चाहिए कि जब हमारे मार्गदर्शक लेक्चर में हमें कुछ बोलते हैं लेकिन व्यक्तिगत जीवन में हमें ऐसा कुछ लगे कि जो उनकी कथा से मैच नहीं हो रहा, डायरेक्ट जाके पूछ लेना चाहिए, क्योंकि मन में ऐसे डाउट अगर आ गए तो वो हमारी भक्ति को अंत कर सकते हैं। डाउट एक असुर के समान है। तो जब इस प्रकार से डाउट आ गया और उन्होंने देखा कि डाउट हमें हल करना चाहिए, जानना चाहिए इसका उत्तर, स्वामी जी के पास पहुंच गए वैली और हावर्ड और बोले स्वामी जी आप तो हमेशा बोलते थे कि गुरु को भगवान के दास होते हैं, उनको भगवान की समानता नहीं होनी चाहिए। प्रभुपाद जी बोले, मेरे कहने का तात्पर्य ये था, when I said कि you should worship Guru as God, क्योंकि गुरु जो है भगवान के प्रतिनिधि हैं, तो भगवान को डायरेक्ट तो हम नहीं देख सकते, तो जब हम क्वालिफाइड नहीं है तो हम परंपरा के द्वारा भगवान को सेवाएं अर्पण करते हैं। तो भगवान के रिप्रेजेंटेटिव प्रतिनिधि होने के कारण हम गुरु को भगवान जैसा सम्मान देते हैं, ये कारण है। मानो वैली और हार्वर्ड के सारे के सारे डाउट शांत हो गए। वो बाहर आए, उन्होंने बाकी लोग को भी वो उत्तर बताया। उसके बाद बोलते हैं पूरा दिन जन्माष्टमी का उनका समय कैसे गया भक्तों का। काफी लोगों ने अपनी जपमाला नहीं बनाई थी, तो उन्होंने खिड़की का जो रेलिंग होता है उससे धागे को बांध दिया और ए, एक साइड धागे का और दूसरी तरफ धागे को पकड़ लिया और एक एक मोती को पिरोते गए और एक एक मिरोती को डाल रहे थे मोती को, और साथ साथ हरे कृष्ण महामंत्र जप कर रहे थे और हर मोती के बाद बाद दो नॉट बांध रहे थे, अच्छे से गांठ बांध रहे थे ताकि वो टाइट बंध जाए मोती। और ऐसे लग रहा था जैसे अपने अध्यात्म में एक एक कदम आगे बढ़ा रहे हैं। देखिए समय को समझिए, उस समय पूरे अमेरिका में कहीं कृष्ण भक्ति का कोई ज्ञान नहीं है, इन भक्तों को चार नियम के बारे में भी नहीं मालूम, लेकिन उनका उत्साह कुछ तो स्पेशल होने वाला है। लगभग 11-12 लोग हैं उधर। उस समय बातचीत शुरू हुई कि दीक्षा के बाद कितना जप करना है। तो एक शिष्य बोला, एक स्टूडेंट बोला, स्वामी जी ने बोला है कि उनके गुरु बोलते थे जब तक कोई चौसठ माला जप नहीं करता वो पतित है, he is a fallen person, ऐसे बोलते थे उनके गुरु। तो दूसरा शिष्य बोला, दूसरा स्टूडेंट बोला, नहीं नहीं स्वामी जी ने मेरे को बोला है कि हम लोग बत्तीस माला करके भी दीक्षित हो सकते हैं। तीसरा बोला नहीं नहीं पच्चीस भी चलेगा। फिर सब स्वामी जी से पूछे, चौसठ से भी घबरा रहे हैं, बत्तीस से भी घबरा रहे हैं, पच्चीस से भी घबरा रहे हैं। स्वामी जी ने बोला कम से कम सोलह माला तो रोज जप करना ही पड़ेगा, दो घंटा तभी आप दीक्षा ले सकते हैं। तो इस प्रकार से चर्चाएं हो गई। बोले जो भी दीक्षा लेगा उसको ये प्रॉमिस तो करना ही पड़ेगा। बोले लगभग रात को ग्यारह बजे तक ये सब चलता रहा। माला पिरोली, थोड़ा जप कर लिया, थोड़ा रीडिंग कर लिया, थोड़ी देर सो लिए। फिर प्रभुपाद जी ने सबको अपने कमरे में बुलाया। प्रभुपाद जी ने सबको कृष्ण जन्म के बारे में बताया, कैसे भगवान श्री कृष्ण का जन्म कंस के कारागार में हुआ, उस समय कैसे वसुदेव रात्रि के समय कृष्ण को गोकुल लेके गए। और ये सब सुंदर जो कथा थी प्रभुपाद जी ने जब सुनाई, सबने नहीं, पहली बार सुन रहे हैं सब लोग। और उसके बाद सब लोगों को प्रभुपाद जी ने बढ़िया फीस्ट करवाया, भोजन प्रसाद खिलाया जो उन्होंने अपने हाथों से बनाया था। जब रात्रि को कृष्ण जन्म की कथा सुना रहे थे तो प्रभुपाद जी ने एक और बात बताई कि कृष्ण भक्ति में आप सोचेंगे नाम जप करके प्रगति कर लेंगे, वो नाम जप इतना आसानी से नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि व्यक्ति को अपने आचरण में, अपने लाइफस्टाइल में भी प्योर होना चाहिए। एक्सटर्नली तो प्योर शुद्ध होना ही चाहिए, आंतरिक रूप से भी शुद्ध होना चाहिए। प्रभुपाद जी बोले हमारे अंदर दोष क्या है? हम भौतिक भोग वासना धारण किए हुए हैं, वी आर द इंजॉयर. लेकिन जब हम अपने सारे कार्यों को यत करोषि यद अश्नासि यद जुहोषि ददासि यद, सभी कार्यों को भगवान की सेवा में संलग्न कर देते हैं तो हमारा शुद्धिकरण हो जाता है और हम धीरे धीरे भगवान नाम जप और अच्छे से कर सकते हैं। तो प्रभुपाद जी बोलने लगे कि आध्यात्मिक प्रगति अगर करनी है तो मन की और इंद्रियों की जो टेम्पटेशन है, जो खिंचाव है, इच्छाएं हैं, उनको कंट्रोल करना होगा और प्रयास करके, अभ्यास करके हमारी भक्ति को बढ़ाना होगा। Control your mind and senses temptation. अभी देखिए इसके बाद लीलामृत में एक एक भक्त क्या सोच रहा है दीक्षा के बारे में और वो दीक्षा समारोह में कैसे आता है, इसके बारे में वर्णन किया है। क्योंकि जन्माष्टमी के अगले ही दिन दीक्षा समारोह होने वाला है, जो कि प्रभुपाद जी का जन्म दिवस भी है। तो वर्णन आता है माइकल ग्रांट का। बोले माइकल ग्रांट बोलते हैं जिस दिन दीक्षा होने वाला था तो एक व्यक्ति दीक्षा के लिए जा रहा था, मैं तो उसके साथ घूमते हुए जा रहा था। उसने बोला तुम भी आके देख लो। मैं, माइकल ग्रांट बोलते हैं मैं कभी-कभी आया करता था सत्संग में, लेकिन मेरा मेन इंटरेस्ट म्यूजिक था और मैं तो ऐसे घूमते घूमते आ गया। और जब मैंने अपने मित्र से पूछा ये तुम दीक्षा ले रहे हो, दीक्षा होता क्या है, तो मेरे मित्र ने बताया दीक्षा यानी जब हम गुरु को भगवान जैसा स्वीकार करके उनकी सेवा में रत हो जाते, उनकी सेवा में लग जाते हैं, संलग्न हो जाते हैं। तो माइकल ग्रांट बोलते हैं मुझे कुछ विशेष समझा नहीं है क्या कहना चाह रहे हैं, बट चलो ये भी ले रहे हैं तो हम भी ले लेते हैं, देख लेते हैं, दे, लेके देख लेते हैं। माइकल ग्रांट की एक गर्लफ्रेंड थी जिनका नाम था जैन।
उनको तो कभी शिष्य बनने में कोई रुचि नहीं थी, उनका तो स्वतंत्रता का ही स्वभाव था, ऐसे बोलती हैं वो। और बोले दीक्षा के नाम सुनते ही मेरे को डर लगता था, लेकिन माइक ने बोला, माइकल ग्रांट ने बोला कि मैं ले रहा हूं तो तुम भी ले लो, तो वो भी मान गई, चलो ले लेते हैं, क्या फर्क पड़ता है। इस प्रकार के लोग स्वामी जी के सामने आए थे दीक्षा लेने के लिए। एक व्यक्ति थे कार्ल यर्गन्स, जो स्वामी जी को जब पहले वाले, अभी तो 26 सेकंड एवेन्यू में आ गए, उसके पहले जहां स्थान पे रहते थे वहां पे वो भी आने लगे थे। और कार्ल येगन्स को इंडियन पुस्तकों के द्वारा मालूम चला था, इन भारतीय संस्कृति के द्वारा मालूम चला था कि दीक्षा बहुत महत्वपूर्ण स्टेप होता है, जिसमें शिष्य प्रॉमिस करता है चार नियम के बारे में। इनको मालूम थी ये वाली बात, जिसमें शिष्य प्रॉमिस करता है कि मैं गुरु के मिशन में उसकी सहायता करूंगा। तो जब ये सब प्रॉमिस होता है, शिष्य करता है, तो काल को मालूम था कि भैया ये जिम्मेदारी बड़ी है, ये आसान बात नहीं है। उन्होंने बोला चलो जाके दीक्षा अटेंड तो कर लेते हैं, पता नहीं लेंगे कि नहीं लेंगे, ये तो उनको मालूम नहीं था। जाते तो हैं, इच्छा हुई तो ले लेंगे। लेकिन उस दिन क्या होने वाला था, जो जो आएगा उन सब की दीक्षा होने वाली थी लगभग। फिर एक व्यक्ति थे बिल एप्स, बिल एप्स्टीन नाम के, बोले उन्होंने तो कभी सोचा ही नहीं था ये शिष्य बनना और भक्ति सीरियसली करना। उन्होंने सोचा स्वामी जी जब से आए हैं कुछ कुछ नया नया करते रहते हैं, तो शायद भी ये भी उनका कुछ नया स्टाइल है करने का, चलो जाके अटेंड कर लेते हैं और दीक्षा लेके भी देख लेते हैं, कुछ नया हो जाएगा जीवन में, some new party to attend. ऐसे एक व्यक्ति थे जेम्स ग्रीनी, बोलते हैं वो तो उस दिन क्यों आए, क्योंकि स्वामी जी ने कुछ वस्तुएं मंगाई थी, ये खरीद के ले आना, वो केवल वो वस्तुएं देने आए थे, वो दीक्षा लेने नहीं आए थे। लेकिन जब आए और सब लोग ले रहे थे दीक्षा, तो हम भी बैठ जाते हैं। ऐसे एक व्यक्ति थे स्टैनली, वो अपनी माता के पास गए। अभी देखिए स्टैनली खुद अमेरिकन है, माँ भी अमेरिकन है, माता के पास गए कि यहाँ दीक्षा हो रहा है, मैं ले लूँ क्या? माँ ने बोला ले लो। ना तो माता को कुछ ज्ञान है, ना इनको कुछ ज्ञान है। तो ये कुछ लोग हो गए, माइक हो गए, उनकी गर्लफ्रेंड जैन हो गई, कार्ल हो गए, बिल एप्स्टीन हो गए, जेम्स ग्रीनी हो गए, स्टैनली हो गए, ये सब तो अलग-अलग भाव से आ रहे हैं और इनका दीक्षा हो भी जाएगा। इसके अलावा कुछ लोग थे, एक स्टीव नामक व्यक्ति थे, वो मन में सोच ही लिए थे मैं तो आज नहीं लेने वाला हूँ, पहले इन लोग को लेने दो, देखते हैं क्या करते हैं। एक कीथ नामक व्यक्ति थे जिनका ऑलरेडी वर्णन कर चुके हैं, वो हॉस्पिटल में थे। और एक ब्रूस नामक व्यक्ति थे जो केवल एक दो हफ्ते से ही कथा अटेंड कर रहे थे, तो वो भी सोचे थोड़ा वेट करते हैं। और एक चक नामक व्यक्ति थे जो काफी समय से आ तो रहे थे, लेकिन एक हफ्ता सोचा वेकेशन लेते हैं भक्ति से, बहुत स्वामी जी के साथ समय बिता लिया, थोड़ा एक हफ्ता छुट्टी लेके घूम के आते हैं। तो चक उन दिनों थे भी नहीं वहां पे जब ये दीक्षा की बातें हुई। तो इस प्रकार से ये कुछ लोग जो थे वो दीक्षा उनका उस समय नहीं हो पाया। बोलते हैं जब दीक्षा होने वाला था किसी को अपना हेड शेव करने को नहीं बोला, शिखा रखने को नहीं बोला, वैष्णव वेशभूषा डालने को नहीं बोला। दिखने में वो बिल्कुल वैसे दिखते थे जैसे सड़क पे चलने वाले हिप्पी, बिल्कुल वैसे ही थे, कोई अंतर नहीं था उनमें। सड़क पे चलने वाले हिप्पी और ये बिल्कुल सेम दिखते थे। और ये दीक्षा सम, कभी आपने देखा ऐसा दीक्षा समारोह? बड़े ही उटपटांग वेशभूषा पहन के रखी है, बड़े बड़े बाल हैं, कोई शिखा नहीं है, मतलब कोई अंतर ही नहीं है वैष्णव में और इनमें, सॉरी हिप्पीज में और इनमें कोई वैष्णव का कोई चिन्ह ही नहीं है शरीर पे। और ना ही ये जो शिष्य आके बैठे हैं दीक्षा के लिए, इनको तो ये भी नहीं मालूम कि दीक्षा के बाद गुरु दक्षिणा देनी पड़ती है। इनको तो ये भी नहीं मालूम कि स्वामी जी हम सब के लिए बड़ा फीस्ट बनाए हैं जो हमें दीक्षा के बाद उसका आनंद लेने को मिलेगा। और यहां तक कि दीक्षा के दिन तक इनको ये भी नहीं मालूम था कि चार नियम पालन करना पड़ते हैं। दीक्षा के बाद स्वामी जी ने एक बोर्ड लगा दिया, जिन लोगों ने दीक्षा ली है प्रतिदिन सोलह माला जप करेंगे और चार नियम यानी कि नो इलिसिट सेक्स, व्यभिचार नहीं, नो इंटॉक्सिकेशन, नशा नहीं, नो मीट ईटिंग, मांसाहार नहीं, नो गैम्बलिंग, जुआ इत्यादि नहीं, ये सब पालन करेंगे। और जो यज्ञ हो रहा था वो भी एक बड़ा ही अजूबा था। यज्ञ में अगर ग्यारह लोग बैठे हैं, उसमें से कुछ बहुत सीरियस थे, कुछ सीरियस नहीं थे, कुछ एक पार्टी के रूप में बैठे थे, लेकिन सबके लिए ये यज्ञ एक बड़ा ही क्यूरियोसिटी था, ये यज्ञ क्या होगा। बोले ग्यारह लोग बैठ गए और सबको ग्यारह केले दे दिए और प्रभुपाद जी ने शुरू किया आ, तिल के सीजन सीड्स, तिल रख दिया, घी रख दिया, लकड़ी लाए थे और ईंटों से एक बड़ा यज्ञ कुंड बना दिया जो लगभग बोलते हैं दो फीट का स्क्वायर था और चार इंच हाई था। और यज्ञ कुंड जो बना दिया, प्रभुपाद जी ने अग्नि प्रज्वलित करी, लेकिन उससे पहले प्रभुपाद जी आचमन किए और आचमन जो पात्र था वो सबको पास किया और एक एक करके सब लोग आचमन किए। तो सब लोग स्वामी जी को देख रहे हैं कैसे अपने लेफ्ट हैंड से राइट हैंड में तीन बूंद जल लेते हैं, वो अपने मुख में ग्रहण करते हैं, फिर तीन बूंद जल लेते हैं, फिर अपने मुख में ग्रहण करते हैं, फिर तीन जल लेते हैं, फिर ग्रहण करते हैं, फिर उसके बाद जल छोड़ देते हैं जमीन पे। सबने ऐसा किया।
फिर प्रभुपाद जी ने सबसे मंत्र बुलवाया, ओम अपवित्र पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोपि वा यह स्मरेत पुंडरीकाक्षम स भैया भयंतर शुचि श्री विष्णु श्री विष्णु श्री विष्णु। तो इस प्रकार से स्वामी जी ने ओम अपवित्र पवित्रो वा इस प्रकार से मंत्र जप कराया कि श्री विष्णु के स्मरण से आप किसी भी शुद्ध अशुद्ध परिस्थिति में हो पूर्ण रूप से शुद्ध हो जाते हैं अंदर और बाहर से। और तीन बार ये मंत्र जप करवाया और उसके बाद स्वामी जी पूरा सबको बोला आप जप करते रहिए, और धीरे धीरे एक एक व्यक्ति को आगे बुलाया, उसकी जपमाला ली। प्रभुपाद ने उसकी जपमाला पे स्वयं हरे कृष्ण महामंत्र का पूर्ण माला जप किया। फिर उस व्यक्ति को सिखाया कि माला कैसी करनी है। आप सोचिए, जब दीक्षा हो रही है तो सिखा रहे हैं कि माला को पकड़ना कैसे है, जप कैसे करना है। इन लोगों को यह भी नहीं सिखाया गया था। और उसके बाद स्वामी जी के पास ये सब जो शिष्य का दिया उसका नाम घोषणा किया कि तुम्हारा दीक्षित नाम क्या होगा। फिर उस भक्त स्वामी जी के पास प्रणाम किया और उनको प्रणाम मंत्र बोला, नमो ओम विष्णु पदाय कृष्ण पृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी निति नामिने। एक घंटे से ऊपर ये पूरा जप का जो सिस्टम था ये हुआ और सबको नाम मिल गया। जो पहले तीन भक्त थे, वॉली, हावर्ड और कीथ, उसमें से कीथ का तो अभी नहीं हुआ, लेकिन हावर्ड और वैली का हुआ। हावर्ड को नाम मिल गया हयग्रीवदास, वैली हो गए उमापति दास, बिल हो गए रविंद्र स्वरूप, कार्ल हो गए करलापति, जेम्स हो गए जगन्नाथ, माइक जो कि सैर करते करते मित्र के साथ आ गए थे, मुकुंद और उनकी जो गर्लफ्रेंड थी वो जानकी हो गई, रॉय हो गए राय राम। रॉय वही हैं जो जाके प्रभुपाद जी का गीता लेके आए थे अपने कमरे से, आप अपनी पुस्तक में से पढ़िए जन्माष्टमी के दिन। स्टैनली जो अपनी माता से परमिशन लेके आए थे वो स्त्रयधीश हो गए, और एक दूसरे स्टैनली थे वो सत्यव्रत हो गए, और एक दूसरे जैनिस थे, कॉलेज स्टूडेंट थे, वो जनार्दन हो गए। और सबने यज्ञ में आनंद लिया। प्रभुपाद जी ने स्वाहा स्वाहा स्वाहा, लगभग 20 मिनट ये यज्ञ चला। फिर स्वामी जी ने हर एक शिष्य को बोला कि आपके पास जो केला है वो अग्नि में अर्पण कीजिए, अग्नि को शांत कीजिए, ठंडा कीजिए। और बोले इतना धुआं हो गया था, जैसे यज्ञ समाप्त हुआ ये सब उठ के अलग-अलग दूसरे कमरे में या कोई बाहर चले गए। और प्रभुपाद जी ने बोला कमरा बंद रखो क्योंकि ये धुआं बाहर जाएगा तो पड़ोसी डिस्टर्ब हो जाएंगे। प्रभुपाद जी बोले कि इतना अग्नि हो गया था, ऐसे लग रहा था फायर एक्सटिंग्विशर बुलाना पड़ेगा। Srila Prabhupada जी ने अपना जपमाला सबको बोला अपनी अपनी जपमाला आप पंच तत्व के चरणों में अर्पण कीजिए। और आपको याद होगा हम पहले बता चुके हैं, प्रभुपाद जी के कमरे में जो सब लोग एकत्रित होते थे तो एक टेबल पे उन्होंने पंच तत्व की चित्र रखा था। तो सबने अपनी जपमाला पंच तत्व के चरणों में, श्री चैतन्य महाप्रभु के चरणों में अर्पण करी, उनको स्पर्श करी। और स्वामी जी इतने प्रसन्न थे उस दिन, मानो उन्होंने अपना पहला झंडा गाड़ लिया अपनी विजय का। He was celebrating his victory. इतने प्रसन्न थे, उन्होंने सबके लिए प्रसाद की व्यवस्था करी, सबको अच्छे से बिठाया और प्रसाद खिलाया। इतना सुंदर उत्सव हो गया। और सारे के सारे शिष्य जो दीक्षा लिए, प्रसाद लिए और निकलते बने, कोई उनको सहायता नहीं किया। ये सब जो कर दिया यज्ञ, इसको बोलते हैं स्वामी जी स्वयं ये सब साफ किया। वहां पे क्लीनिंग भी, वाइंड अप भी स्वामी जी ने किया। ये फर्स्ट दीक्षा हुआ iskcon का। उसके तीन दिन के बाद स्वामी जी ने पहला विवाह किया संपन्न, मुकुंद और जानकी का। और जानकी के वहां से उनकी कोई बड़े रिश्तेदार नहीं आए थे, उनकी एक बहन थी यमुना देवी, वो आई थी। और यमुना देवी के साथ मिलके प्रभुपाद जी ने कन्या की तरफ से पूरा फीस्ट बनाया और सबको शादी का फीस्ट खिलाया। वो भी एक बड़ा ही अद्भुत समारोह था शादी का। तो देखिए आठ सितंबर को जन्माष्टमी हुई, अगले दिन पहला दीक्षा हुआ, तीन दिन के बाद विवाह, पहला विवाह हो गया iskcon का। और उसके बाद जो राधाष्टमी आई, राधाष्टमी उत्सव जो जन्माष्टमी के लगभग पंद्रह दिन बाद आता है, जो राधाष्टमी के उत्सव श्रीमती राधारानी के जन्म दिवस पे प्रभुपाद जी ने दूसरा दीक्षा समारोह किया। और अगर आपको याद हो, जो हम पहले नाम गिनाए थे उसमें से कुछ नाम सोच रहे थे हम बाद में लेंगे, देखते हैं ये होता क्या है, वो सब ने इस बार दीक्षा लिया। उसमें से जो स्टीव थे वो सत्स्वरूप बन गए, जिनके द्वारा हमें बहुत सुंदर Srila Prabhupada Lilamrita प्राप्त हुई है। जो कीत थे वो कीर्तनानंद बन गए, जो ब्रूस थे वो ब्रह्मानंद बन गए, क्योंकि ब्रूस अभी कुछ हफ्तों से ही आना शुरू किया था। और जो चक थे वो अच्युतानंद बन गए। और इस प्रकार से चार लोग का और दीक्षा हो गया और दूसरा फायर सैक्रिफाइस यज्ञ हो गया, दूसरा फीस्ट हो गया। अभी इतने सारे समारोह हो गए, दीक्षा हो गया। एक दिन की बात है, वहां पे एलन जिन्सबर्ग नामक व्यक्ति आए।
अभी आपने देखा रहेगा जब आप, आप हम हमारे डिफरेंट डिफरेंट सेंटर हैं भारत में या जहाँ भी पे भी आप श्रवण कर रहे हैं, उधर कोई सडनली कोई सेलिब्रिटी आ जाए तो सब लोग को अच्छा लगता है, अरे वाह ये आ गए, फलाने आ गए, कितना अट्रैक्शन हो जाएगा हमारे सेंटर को, ये फलाने सेलिब्रिटी आए। अभी उन दिनों हिप्पियों के बीच में एलन जिन्सबर्ग माना एक सेलिब्रिटी थे, क्योंकि इनका मेन काम क्या था? नशे का प्रचार, एलएसडी का प्रचार, और नशे के माध्यम से स्पिरिचुअलिटी, आध्यात्मिक प्रगति को प्राप्त करना, ये उनका मेन प्रचार था। तो एलन जिन्सबर्ग एक दिन उनके हाथ में एक फ्लायर लग गया, एक पैम्फलेट लग गया। उस पैम्फलेट पे लिखा था कि international society for Krishna consciousness. देखिए अभी पहली दीक्षा हुई है iskcon में, लेकिन सोसाइटी का नाम है इंटरनेशनल सोसाइटी। प्रभुपाद जी को कॉन्फिडेंस है कि ये प्रचार पूरे देश विदेश में होगा, दिस विल बी इंटरनेशनल. और उस पर लिखा था हर रोज सुबह सात बजे कथा होती है और सोम, बुध और शुक्र को शाम को सात बजे होती है, आप आइए और अपने मित्रों को भी लेके आइए। और ये सब पैम्फलेट एलन जिन्सबर्ग के हाथ में लग गया। तो एक शाम को वो आ गए, और वो आए तो उस समय सात बजे से कुछ समय पहले ही आ गए। और वहां पे वो एक्चुअली एलन जिन्सबर्ग बोलते हैं कुंभ मेला, इलाहाबाद में कुंभ मेला में होके आए थे और पहली बार वहां पे उन्होंने हरे कृष्ण महामंत्र सुना था। तो तब से वो भी जहां भी जाते थे नशा तो करते ही थे, लेकिन साथ ही साथ हरे कृष्ण महामंत्र का कीर्तन भी करते थे और साथ ही साथ प्रमोशन करते थे फ्री सेक्स, मैथुन इत्यादि, मैरिजुआना, एलएसडी और ये सब का प्रमोशन करते थे। तो एलन और उनके मित्र पीटर जो वहां पे आ गए और जैसे ही आए वो हयग्रीव भक्त जो थे उनसे मिले और साथ ही साथ अपने साथ एलन जो थे एक हारमोनियम लेके आए प्रभुपाद जी के लिए गिफ्ट। देखिए ऐसे बढ़ती है लोगों की सुकृति, जब वो शुद्ध भक्त के मिशन की तरफ आकर्षण होते हैं और सोचते हैं कि हम क्या सेवा अर्पण करें। प्राणय अर्थे धिया वाचा, कुछ शारीरिक शक्ति, कुछ अर्थ, कुछ धन, कुछ वाचा वाणी, कुछ तो अर्पण करें। वो एक हारमोनियम गिफ्ट लेके आए थे प्रभुपाद जी के लिए। जब स्वामी जी नीचे आए कथा करने के लिए और प्रभुपाद जी ने उनको देखा, हारमोनियम लेके आए हैं हाथ जोड़ के, क्योंकि प्रभुपाद जी जब गाना शुरू किए एलन जिन्सबर्ग हारमोनियम बजाना शुरू किए। स्वामी जी ने अच्छा कीर्तन किया उस दिन, एलन जिन्सबर्ग उसमें भाग लिए, कथा भी सुने।
और कथा के बाद एलन ने हयग्रीव को बोला मैं फिर से आऊंगा, आता रहूंगा। जाते जाते बात कर रहे थे, एलन जो हैं हयग्रीव प्रभुपाद जी के शिष्य से बात कर रहे हैं, आपको नहीं लगता स्वामी जी बहुत ही गुह्य हैं, बहुत ही, क्या उनकी बात अमेरिकन लोग समझ पाएंगे, बहुत ही गोपनीय, बहुत ही हाई लेवल की बात करते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे सर के ऊपर से चली जाएगी। हयग्रीव ने सोचा पता नहीं, शायद मालूम नहीं, लेकिन समय से लोग एक्सेप्ट तो कर रहे हैं, दिख रहा है, फले न परिचयते, फल से दिख रहा है कि लोगों को समझ में आ रहा है। जब उन्होंने हयग्रीव ने देखा कि एलन के हृदय में स्वामी जी के प्रति कुछ सहानुभूति है, समानुभूति है, या फिर अट्रैक्शन है, आकर्षण है, तो हयग्रीव ने एलन को बोल ही दिया, देखिए जैसे ही अपॉर्चुनिटी मिलो व्यक्ति को सेवा में लगा दो। हयग्रीव ने एलन को बोला क्या आप कुछ सहायता कर सकते हैं, स्वामी जी का वीजा समाप्त होने वाला है। बोले जब आए थे तो दो महीने का वीज़ा लेके आए थे, लेकिन दो दो महीना एक्सटेंड करते गए करते गए करते गए, अभी इतना लगभग एक साल से ऊपर हो गया है और अभी उनको लास्ट वार्निंग मिली है कि अभी उनको जाना ही पड़ेगा, एक्सटेंशन नहीं मिलेगा। तो हयग्रीव और एलन ने, हयग्रीव ने बोला हम एक इमिग्रेशन लॉयर करते हैं और आप कुछ धनराशि दे दीजिए। तो एलन अगली बार एलन आए तो एक और हारमोनियम लेके आए और एक चेक लेके आए, बोले आपका सहायता करने के लिए। तो उस प्रकार से उन्होंने सेवा दिया। एलन बोलते हैं कि एक्चुअली मुझे शुरू में स्वामी जी से मिलने को बहुत हिचकिचाहट, शाइनेस हो रही थी, मिलूं कि नहीं मिलूं। लेकिन मेरे को एक चीज अच्छी लगी कि स्वामी जी वही मंत्र जप कर रहे हैं जो मैं इलाहाबाद, कुंभ मेला इत्यादि से दूसरी जगहों से सुन के आया हूँ। मैं भी यही मंत्र जप करता हूँ, लेकिन मैं तो नशा करता हूँ और ये मंत्र जप करता हूँ, और मेरे को ये मंत्र का या बहुत सारे आध्यात्मिक प्रश्नों का उत्तर नहीं मालूम। तो जब लोग मुझसे पूछते हैं तो मैं क्या उत्तर दूं? लेकिन अभी अच्छा हो गया, स्वामी जी भी अमेरिका में आ गए, मैं भी पास ही रहता हूं, मैं अपना म्यूजिक से हरे कृष्णा गाता रहूंगा और जब भी किसी को प्रश्न होगा स्वामी जी के पास भेज दूंगा। स्वामी जी तो वैसे ही बहुत ही उदार भाव के हैं, अच्छे से समय देते हैं और समझाते हैं। मानो इनकी कथाओं में हजारों हजारों शास्त्रों का ज्ञान पूरी तरह से पैक्ड है, निचोड़ है, ऐसा उनको दिख रहा था। स्वामी जी के करिश्मा के प्रति आकर्षण तो बहुत हो रहा था। यहां तक कि एलन जब स्वामी जी से मिलने गए तो पर्सनल मीटिंग में प्रभुपाद जी ने एलन को कौन सी कथा सुनाई? जब चैतन्य महाप्रभु संकीर्तन लेके निकले थे चांद काजी का सामना करने के लिए, वो पूर्ण कथा जो पहला सिविल डिसओबीडियंस संकीर्तन महाप्रभु ने किया था उसकी कथा सुनाई। एलन जिन्सबर्ग को बड़ी रोमांचक कथा लगी वो। एलन जिन्सबर्ग अपने स्मरण में बोलते हैं कि Srila Prabhupada जी के अंदर एक अद्भुत, उनके व्यक्तित्व में एक अद्भुत मधुरता थी, मानो पूर्ण भक्ति के मूर्तिमान स्वरूप हों। बोले जब स्वामी जी के पास जाते थे उनके व्यक्तित्व में एक ऐसा ऑरा था कि उनके सामने जाके हमारे हृदय की सारी शंकाएं खत्म हो गई हों, सारा अहंकार खत्म हो रहा हो, सारे डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन, मतभेद समाप्त हो गए हों, मानो सब कुछ पिघल के नष्ट हो जाता हो। स्वामी जी के ऑरा का, व्यक्तित्व का ऐसा प्रभाव था, ऐसा एलन बोलते हैं। और भक्त बड़े खुश भी हुए थे, अरे वाह, क्योंकि लोकल सेलिब्रिटी थे, हिप्पियों के सेलिब्रिटी थे वो, तो आए वहां पे। अभी देखिए उस समय का वातावरण ऐसा है, अध्यात्म यानी ड्रग्स, ड्रग्स यानी अध्यात्म। और प्रभुपाद जी ने ये सब देखा था इंडिया में, क्योंकि इंडिया में जो साधु थे, इंडिया में भी ऐसे कई साधु थे जो गांजा हशीश लेते थे और मंदिरों के बाहर बैठे रहते थे। और ये जितने हिप्पियों थे इन्होंने से भी कुछ लोग भारत होके आए थे, तो बोलते हैं ना समान बुद्धि के लोग मिल जाते हैं, क्योंकि इनका भी रुचि ड्रग्स नशे में था। भारत में गए तो प्रमाणिक साधु से मिलने की बजाय इनको भी नशेड़ी साधु ही मिले। साधु तो नहीं बोलेंगे, जो भी हैं साधु के भेष में जो नशेड़ी लोग थे उनसे ही मिले जाके, क्योंकि जैसा जो होता है उसको वैसा व्यक्ति मिल जाता है। चीटर्स एंड चीटेड। यहां तक कि न्यूज़पेपर्स में कार्टून बनते थे इनके ऊपर उन दिनों में कार्टून होते थे, आ, कैप्टन हाई कार्टून बना रखा है, खूब नशा किया है और एक अपने कॉन्शियसनेस में हवा में उड़ रहा है जैसा हाई। और स्वामी जी के उन दिनों के प्रवचनों में एक बात बार बार आती थी कि देखो भक्ति अध्यात्म का ड्रग्स से कोई लेना देना नहीं है। जिस हाई की बात कर रहे हैं, जिस किक की बात कर रहे हैं, आप बोलते हैं नशा करने से आपको एक ऐसी किक मिलती है, आपको लगता है हवा में उड़ रहे हैं। प्रभुपाद जी बोले ये एक भ्रम है, ये एक हेल्यूसिनेशन है, इसमें कोई वास्तविकता नहीं है। सोचिए प्रभुपाद ड्रग्स की कैपिटल में बैठ के ऐसा प्रचार कर रहे हैं कि जो आपको ड्रग्स से, नशे से अनुभव हो रहा है, इसमें कोई रियलिटी नहीं है। सोचिए प्रभुपाद जी का कन्विक्शन क्या होगा कि उनकी कैपिटल में, उनकी राजधानी में, उनके समाज में जाके ये बात को बोल रहे हैं। सोचिए कितना अनएक्सेप्टेबल होगा उन सब के लिए।
एक बार प्रभुपाद जी ने अपने जो उनके क्लास सुनने आए थे, सब नशा करते थे, तो प्रभुपाद जी ने बोला, क्या आपको लगता है एलएसडी जैसे नशीली पद, नशे के पदार्थ लेके व्यक्ति को हायर कॉन्शियसनेस मिलती है? तो सबने बोला हाँ मिलती है, क्यों नहीं मिलती। तो प्रभुपाद थोड़ा सा लेके अगर वही पदार्थ एक कमरा भरा हुआ पदार्थ मिल जाए, एक पूरा कमरा है वो उतना बड़ा पदार्थ अगर आपको दे दिया जाए उतना क्वांटिटी में, तो सोचो क्या अनुभव होगा। वैसा अनुभव कृष्ण भक्ति हमें ये मार्ग दे सकता है। सोचिए ना, एग्जाम्पल क्या दे रहे हैं, क्योंकि उनके लिए रेफरेंस पॉइंट वही है कि हमें अच्छा आनंद मिलता है नशा लेके, दो ग्राम, दस ग्राम, बीस ग्राम, पचास ग्राम नशा लेके। प्रभुपाद जी बोलते हैं, कमरा भरा हुआ अगर पदार्थ तो उससे कैसा मिलेगा? तो लोगों को लगा रहे हाँ बात में दम तो है, जरूर जरूर हम नाम जप करेंगे, जरूर कीर्तन करेंगे, क्योंकि उनके लिए वही रेफरेंस पॉइंट है। यहां तक कि उस समय दो लोग थे, टिमोथी लेरी और रिचर्ड एल्पर्ट, वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में साइकोलॉजी के प्रोफेसर थे और ये दोनों व्यक्ति एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। इनका रिसर्च क्या था कि कैसे नशे के माध्यम से व्यक्ति को सेल्फ रियलाइजेशन, आत्म साक्षात्कार मिल सकता है। ये उनका रिसर्च प्रोजेक्ट था, क्योंकि ऐसा घटिया प्रोजेक्ट था उनको हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया। और फिर न्यूयॉर्क में एक मिलब्रुक नामक कम्युनिटी था, उस कम्युनिटी के वो प्रमुख बन गए और वहां पे एक अलग समाज चालू कर दिया, नशे के माध्यम से आत्म साक्षात्कार। एक दिन इस कम्युनिटी के लोग, दस लोग जो उसके मेन अध्यक्ष लोग थे, वो सब आ गए मिलने के लिए स्वामी जी से। और जब वो सब स्वामी जी से मिलने, प्रभुपाद जी कथा करते थे रोज शाम, मंगल, मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे को, तो ये मिलने आ गए। तो सब लोग आके बैठ गए और प्रभुपाद जी ने स्ट्रांग लेक्चर दिया कि ड्रग्स का स्पिरिचुअल लाइफ से कोई लेना देना नहीं है, सब बकवास है, सब भ्रम है। चैंटिंग हरे कृष्णा एकमात्र मार्ग है, हरे कृष्ण नाम जप से चेतना जो है शुद्ध हो जाती है, मार्जनम होता है। इतना बड़ा प्रभुपाद जी जोर शोर से लेक्चर दे रहे थे, तभी एक आदमी खड़ा हो गया, बोला स्वामी जी आप बोल रहे हैं ड्रग्स की आवश्यकता नहीं है, कभी आपने ड्रग्स लेके देखी है? एलएसडी लेके तो देखो। जैसे उसने ये बोला, बाकी लोग सोचे अरे वाह, स्वामी जी को आपने चेकमेट कर दिया, अभी स्वामी जी के पास कोई उत्तर नहीं होगा। सब लोग जोर जोर से हंसने लगे। लेकिन स्वामी जी को हराना आसान नहीं था। स्वामी जी बोले।
शिष्य ने लिया है, इनसे पूछो। और उस समय वहां हयग्रीव बैठे थे, उनके शिष्य। हयग्रीव को बोला आप बताइए। तो हयग्रीव बिल्कुल खड़े होके स्वामी जी का प्रतिनिधित्व करते हुए बड़े जोर शोर से उत्तर देने लगे। और हयग्रीव बोले, स्वामी जी बताते हैं जैसे एक रॉकेट शिप होता है, स्पेस शिप होता है, वो हवा में उड़ता है, लेकिन जब उसका फ्यूल खत्म होता है तो धीरे धीरे उसको नीचे आना पड़ता है। ऐसे ही हम भी नशा करते हैं, वो नशा करने से हमारी चेतना, हमें लगता है एक बड़ा किक मिल रहा है, एक हायर कॉन्शियसनेस मिल रहा है, हम हवा में उड़ रहे हैं, सभी समस्या से ऊपर जा रहे हैं, लेकिन बाद में वो नशा नीचे आता है। लेकिन हरे कृष्णा से जो नशा मिलता है, हरे कृष्णा से जो उत्तम चेतना मिलती है, हायर कॉन्शियसनेस मिलती है, हरे कृष्णा से जो आध्यात्मिक विकास मिलता है, उसमें कभी भी कमिंग डाउन नहीं होता। कभी कभी कमिंग डाउन नहीं होता, हमेशा हाई, व्यक्ति हाई और हाई रहता है। और इस प्रकार से हयग्रीव ने उत्तर दिया, मानो वो सब चुप हो गए हों, उस दस के दस लोग चले गए। उस रात को स्वामी जी हयग्रीव, उमापति इत्यादि सभी भक्तों के साथ अपने कमरे में बैठे थे और स्वामी जी बोले, अरे वाह क्या पॉइंट है, you go higher and higher and higher and no coming down. तभी सब लोग बोलने लगे, हाँ स्वामी जी सही बात है, higher and higher and no coming down. और यहां से उनको आइडिया मिला, हम एक और पैम्फलेट बनाते हैं, एक फ्लायर बनाते हैं, एक पोस्टर बनाते हैं, उसमें लिखते हैं stay high for ever, no more coming down, practice Krishna consciousness, Krishna भक्ति का आश्रय लीजिए और अपनी चेतना को उच्च स्तर पे रखिए, हर समय के लिए, हर पल के लिए, हर काल के लिए। जैसे नशे में व्यक्ति ऊपर जाके फिर नीचे आता है, वैसा नहीं होगा। जप कीजिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो हम देख रहे हैं पहला दीक्षा हो गया, पहला विवाह हो गया, दूसरा दीक्षा भी हो गया, एलन जिन्सबर्ग जैसे सेलिब्रिटी भी आ गए, वो साइकोलॉजी के दो प्रोफेसर, उनका जो कम्युनिटी है, समाज है, उनके लोग भी आके देख के चले गए। धीरे धीरे हरे कृष्णा का प्रचार तो बढ़ता ही गया। इसके बाद एक बड़ा प्रमुख दिन आ गया। पहली बार जब स्वामी जी ने घोषणा किया, हम केवल अपने कमरे में जप नहीं करेंगे, हम यहां से बाहर निकल के सड़क पे जाके, गार्डन में जाके, पार्क में जाके हरि नाम करेंगे। सब लोग घबरा गए, क्योंकि सबको अपने अपने समाज की शर्म रहती है। बोले अरे लोग क्या सोचेंगे, ये फलाना फलाना, स्वामी जी बोल रहे हैं तो चलो करते हैं।
तो वहां पे एक टॉमकिन स्क्वायर पार्क नामक स्थान था। स्वामी जी ने बोला चलो वहां पे जाके कीर्तन करेंगे आज। तो ये हमारा लास्ट का जो आज किस्सा है वो चर्चा करते हैं। टॉम्पकिन स्क्वायर पार्क पहला पब्लिक संकीर्तन कैसे हुआ, और उसके बाद तो पूरे विश्व में कहीं पब्लिक संकीर्तन शुरू हो गए। आइए देखते हैं पहला पब्लिक संकीर्तन ऐसे देश में जिनको कृष्ण भक्ति का कोई अनुभूति, कोई एक्सपीरियंस, कोई संस्कृति, ऐसा कल्चर ही नहीं है। सोचिए कैसा वहां पे क्या हुआ, उसके चर्चा करते हैं। टॉमकिन स्क्वायर पार्क की बात है, अभी उधर का वर्णन ऐसा है कि लगभग 10 एकड़ से ऊपर का जो भाग है उस पार्क का, बड़े बड़े वृक्षों से कवर्ड है, और आधा पार्क जो है वहां पे बहुत सुंदर मार्ग बने हुए हैं चलने के लिए, बेंचेस लगे हुए हैं बैठने के लिए, वॉकवेज हैं और रेलिंग्स बनी हुई हैं, और थोड़ा एरिया घास वाला है, थोड़ा चलने के लिए, ऐसा बड़ा सुंदर पार्क बना के रखा है। और ऐसा वर्णन आता है उन दिनों का कि ये बात है अक्टूबर 1966 की। 8 सितंबर को जन्माष्टमी था, उसके बाद राधाष्टमी हो गया, अभी अक्टूबर का वातावरण हो गया। वातावरण बहुत ठंडा नहीं है, बहुत गर्म नहीं है, बीच का है। बोलते हैं बहुत सारे वरिष्ठ वृद्ध लोग बैठे हैं, यूक्रेनियंस बैठे हैं, पुराने ज़माने के वस्त्र पहन के, बहुत ही ओल्ड फैशन ड्रेसेस पहन के, जो बेंच, पूरा बेंचेस ढके हुए हैं वृद्ध लोगों से। साथ ही साथ बोलते हैं उस दिन का वातावरण कैसा है, बहुत सारे बच्चे पार्क में खेल रहे हैं और बहुत सारे लोग अपनी साइकिल बाइक पे चला रहे हैं, कुछ लोग बॉल से खेल रहे हैं, फ्रिस्बी से खेल रहे हैं। साथ ही साथ एक ग्राउंड है जहां पे बास्केटबॉल और हैंडबॉल कोर्ट्स, वहां पे सब टीनेजर्स खेल रहे हैं। साथ ही बहुत सारे छोटे छोटे कुत्ते भी घूम रहे हैं और बीच में एक गैजीबो बना हुआ है, वो गैजीबो चार खंभों के बना हुआ एक स्थान है, उसके बीच में बहुत सारे लोग ड्रम बजा रहे हैं और उस गैजीबो में बोलते हैं चार कोने में चार शब्द लिखे हुए हैं। एक कोने में लिखा है होप, आशा, एक कोने में लिखा है फेथ, श्रद्धा, चैरिटी, दान, टॉलरेंस, सहनशीलता, ऐसा करके चार लिखा है। और मानो किसी ने उस गैजीबो पे जगह जगह काला पेंट लिख रखा है और उस पे अलग अलग शब्द लिखे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा है। और उसके बीच में बहुत सारे लोग अलग अलग कॉन्गो बोंगो ड्रम्स बजा रहे हैं, तो उससे पूरा वातावरण जो गूंज रहा है वो ड्रम की आवाज से। और साथ ही साथ उसी बगीचे में कुछ हिप्पीज घूम रहे हैं, कुछ लोग अपनी गर्लफ्रेंड के साथ घूम रहे हैं, कुछ मिडिल क्लास के लोग। साथ ही साथ बहुत सारे लोग ऐसे घूम रहे हैं जिनमें सब में एक बात क्या है, वो स्वतंत्र जीवन जाते हैं। वो।
कि हमें रेगुलर लाइफस्टाइल नहीं चाहिए, हमें उससे कुछ नहीं मिल रहा। और ऐसा करके अलग-अलग लोग हैं। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अकेले बैठे रहते हैं, रात भर गार्डन में आके बैठे रहते हैं, आसमान को घूरते रहते हैं, नशा किए हैं, कभी आसमान को देख रहे हैं, कभी घास को देख रहे हैं, कभी जमीन को देख रहे हैं, रात भर घूरते घूरते सुबह तक थक जाते हैं। जब उनका नशा कम होता है तो वहीं पे गिर के सो जाते हैं और रात उस दिन भर सोए रहते हैं। ऐसा वातावरण है उस पार्क का। और प्रभुपाद ने डिसाइड किया कि यहाँ पे जाके हम कीर्तन करेंगे। और वो दिन भी संडे का है, जहां पे बहुत सारे हिप्पत, हिप, हिप्पी जो हैं वो संडे को ही एकत्रित होते हैं वहां पे। तो वर्णन इस प्रकार से किया है। और बहुत सारे लोग संडे है तो एक आउटिंग करने के लिए आए हैं, चलो थोड़ी खुली हवा खा के आते हैं। बोलते हैं स्वामी जी के आने से पहले उन्होंने तीन चार लोगों को भेज दिया और बोला आप कोई पार्क में अच्छा एरिया ढूंढ लीजिए और वहां पे कारपेट बिछाइए, जो रॉबर्ट नार्सन ने एक कारपेट ला के दिया था वो बिछाइए, उस पर बैठ के कुछ कीर्तन शुरू कीजिए, तब तक हम आते हैं। और स्वामी जी छह सात लोगों से सड़क के मार्ग से आते हुए कीर्तन की तरफ आ रहे हैं, बगीचे की तरफ आ रहे हैं। और जब वो आते हैं तो रास्ते में कहीं लोग कहीं कमेंट पास करते हैं, क्योंकि लोगों के लिए पूरा दृश्य नया है कुछ। एक तो स्वामी जी का ड्रेस, ऊपर से स्वामी जी के एक शिष्य जो हैं कीर्तनानंद, उन्होंने भी एक प्रकार का सैफरन कलर का ड्रेस, येलो कलर का धोती कुर्ता पहन लिया है। उनका भी हेड शेवन है, उनकी भी शिखा है, हाथ में हारमोनियम पकड़े हैं। और ब्रह्मानंद जो है हारमोनियम पकड़े हैं और स्वामी जी का ड्रम भी पकड़े हैं। तो बोले ये सब लोग चल रहे हैं सड़क पे, तो लोग देख रहे हैं, जो ड्राइवर्स गाड़ी चला रहे हैं वो सब विंडो से बाहर निकल के देख रहे हैं, ये क्या अद्भुत है। कुछ लोग अपनी बालकनी से ऊपर से झांक के देख रहे हैं, कुछ लोग जो अलग-अलग दुकानों में खड़े हैं वो दुकानों से बाहर आके खड़े हो गए देखने के लिए कि ये चल क्या रहा है। कोई लोग कमेंट पास कर रहे हैं, अरे ये तो बुद्ध हैं, बिल्कुल बुद्ध जैसे, भगवान बुद्ध जैसे दिखते हैं। कोई लोग बोलते हैं अरे ये तो अरब्स हैं, इनका ड्रेस देखो। कोई लोग बोलते हैं अरे ये तो क्रेजी कुछ पागल लोग हैं। एक व्यक्ति हैं इरविंग हेल्पन, वो सोचते हैं अरे ये सब तो हिप्पी हैं, लेकिन इनके बीच में ये साधु बहुत विशेष लग रहे हैं, बहुत ही शांत स्वभाव के, बहुत ही गंभीर, बहुत ही गोपनीय, लगता है बहुत ही उत्तम ज्ञान देने के लिए आए हैं और उत्तम पात्र ढूंढ रहे हैं। ऐसा उनका नजरिया है। तो हर कोई अपने अपने नजरिए से पूरे दृश्य को देख रहा है।
कोई बोला अरे हिप्पीज हैं, कोई बोला अरे ये तो कम्युनिस्ट लोग हैं। तो इस प्रकार से जो जवान लोग थे, जो बूढ़े थे, जो बच्चे थे, सबका अलग-अलग नजरिया था ये कौन है। और प्रभुपाद जी को ब्रह्मानंद उनके बाजू में जो थे वो बता रहे थे कि ये लोग क्या क्या कमेंट पास कर रहे हैं, लेकिन स्वामी जी बिल्कुल स्ट्रेट चल रहे हैं एक सिंह की तरह, मानो पूरा क्रांति करने जा रहे हैं और पूरा कॉन्फिडेंस है कि पूरा दुनिया को बदल डालेंगे। स्वामी जी को लीस्ट अफेक्टेड इन कमेंट्स के द्वारा, कोई प्रभावी नहीं, क्योंकि उनकी, उनका उत्साह, उनकी भावना, उनका कॉन्फिडेंस कहां से आ रहा है? भगवान श्री कृष्ण के आशीर्वाद से कि हम स्पिरिचुअल सोल, हम आत्मा हैं, भगवान के सेवक हैं, ममई वांश जीव लोके जीव भूत सनातन। लगभग 10 मिनट हो गया था बगीचे में कीर्तन शुरू हुए हुए, तभी स्वामी जी पहुंचते हैं। और जैसे ही स्वामी जी पहुंचते हैं अपने शूज बाजू में उतार के कारपेट पे जाके बैठ जाते हैं। और तभी स्वामी जी ने एक पिंक कलर का स्वेटर पहना हुआ है, एक खादी शॉल ली हुई है वहां पे, और तभी मुस्कुराते हुए सबको देखते हैं, अपना कर, अपना हाथ, हाथ से इशारा करते हुए करताल प्लेयर्स को बोलते हैं किस रिदम में गाना है, 1 2 3, 1 2 3। और सारे के सारे लोग वेट कर रहे हैं कि प्रभुपाद जी हरे कृष्ण महामंत्र शुरू करेंगे, क्योंकि वही तो उनको मालूम था। लेकिन प्रभुपाद जी शुरू करते हैं, वंदेहम श्री गुरु श्रीयुत पदकमलम श्री गुरुन वैष्णवांश्च। मानो पूरी वैष्णव परंपरा की शक्ति को वहां पे पुकार रहे हैं, सभी गुरुओं के आशीर्वाद को पुकार रहे हैं। और अमेरिका को हरे कृष्ण महामंत्र से पहली बार मास स्केल पे परिचित करने जा रहे हैं। कब से प्रभुपाद जी वेट कर रहे थे, अमेरिका आए, बटलर में रहे एक महीना, फिर मिश्रा जी के योगा स्टूडियो में रहे, फिर कितनी बार वो ठंडी बर्फ का वातावरण था और अकेले 307 कमरे में पड़े रहे। कब से वेट कर रहे हैं इस मौके का, और आज वो चांस मिला है प्रभुपाद जी को। तो पूरी परंपरा की शक्ति को मानो पुकार रहे हो। और पीछे एक ओक वृक्ष है, उस वृक्ष के नीचे बैठे हैं प्रभुपाद जी। और फिर धीरे धीरे शुरू करते हैं, श्री रूपम साग्रजातम सह गण रघुनाथान्वितम तम सजीवम। षड गोस्वामियों की कृपा को पुकार रहे हैं। और जैसे जैसे उनकी वाणी में गहराई बढ़ती जाती है, धीरे धीरे पास से और लोग आके खड़े होना शुरू कर देते हैं। कुछ सड़क के कुत्ते आके वहां खड़े हो गए, छोटे छोटे बच्चे आके खड़े हो गए, कुछ लोग हंसी मजाक करते हुए उंगली करके बोल रहे थे, अरे देखो देखो ये पंडित कौन है।
लेकिन इन सब वाणियों के पीछे, इन सब आवाज, इन सब शोर चिल्लम चिल्ली के पीछे प्रभुपाद की वाणी की गहराई बढ़ती जा रही है। मानो ये एक आध्यात्मिक जगत से वाणी की उत्पत्ति हो रही हो। प्रभुपाद जी बोलते हैं, सीधा राधा कृष्ण से कनेक्ट करते हुए, गोस्वामियों की कृपा को आवाहन करते हुए बोलते हैं, श्री राधा कृष्ण पादान सहगण ललिता श्री विशाखान्वितांश्च। श्री श्री राधा कृष्ण और गोपियों के आशीर्वाद का आवाहन करते हुए। तब तक और कुछ लोग आ गए, कुछ टीनेजर्स आ गए, कुछ यंग लोग आ गए, कुछ बूढ़े लोग आ गए, और सब सोच रहे हैं क्या हो रहा है यहाँ पे, कौन लोग हैं ये, कहाँ से आए हैं, क्यों आए हैं, इनका उद्देश्य क्या है, क्या करना चाहते हैं। और शिष्यों में भी एक टेंशन बना हुआ है, क्या होगा, पब्लिकली हम ये कर रहे हैं, लेकिन वो वेट कर रहे हैं स्वामी जी हरे कृष्णा शुरू कीजिए, हरे कृष्णा, क्योंकि उनको सबसे प्रिय वो मंत्र है। और तभी प्रभुपाद जी हरे कृष्ण पहला मंत्र शुरू करते हैं, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे। और जब प्रभुपाद ने शुरू किया, शिष्य लोग भी शुरू करते हैं, लेकिन शुरू शुरू में आपको मालूम है ना, जब कीर्तन शुरू होता है उसमें कुछ ऑर्डर नहीं होता, कोई बोल रहा है, कोई नहीं बोल रहा है, कोई डर रहा है, कोई धीरे बोल रहा है, कोई धीमे धीमे से बोल रहा है, लेकिन धीरे धीरे वो गहराई बढ़ती है, कोरस बढ़ता है, और धीरे धीरे ध्वनि का जो यूनिटी, यूनिफाइंग साउंड है वो बढ़ता है। स्वामी जी ने ड्रम पकड़ा है, उनका जो ड्रम था, उनका जो मृदंग टाइप का था, वो पकड़ के रखे हैं लेफ्ट हैंड से, और राइट हैंड से ऐसा एक्सपर्ट मृदंग बीट्स बजा रहे हैं। बचपन से आपको तो याद होगा, स्वामी जी के पिताजी का इच्छा ये था कि मेरा अभय चरण मृदंग बजाना सीखे। बचपन से जो मृदंग बजा रहे हैं, आज वो अमेरिका में मृदंग की आवाज से संकीर्तन का घोषणा कर रहे हैं। वहां पे इरविंग हेल्पन नाम के, जिनको स्वामी जी के प्रति सहानुभूति हो रही थी, वहां पे आ गए। बोले मैं तो कहीं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाता हूं, लेकिन स्वामी जी गए, मैं गया तो वहां बांसुरी बजाना शुरू कर दिया। और बोले धीरे धीरे टॉम्पकिंस स्क्वायर पार्क में कहीं अलग अलग म्यूजिशियंस आके घूमा करते थे, तो वो धीरे धीरे एक एक म्यूजिशियन वहां एकत्रित होने लगे। और स्वामी जी ने किसी को रोका नहीं, क्योंकि ये म्यूजिशियन कहीं और जाएंगे तो चाहे ऐसा फ्री एंट्री नहीं होगा, लेकिन स्वामी जी के कीर्तन में सबका फ्री एंट्री था। आओ बजाओ, कोई बांसुरी बजा रहा है, कोई सैक्सोफोन बजा रहा है, कोई गिटार बजा रहा है, और स्वामी जी भी अपने इशारे से सबको प्रोत्साहन दे रहे हैं, हाँ कैरी ऑन, बजाओ।
तो एक बड़ा सुंदर वातावरण हो गया। और आपको मालूम है जब नए लोग होते हैं ना, नए लोग को मालूम नहीं चलता लीड सिंगर कौन है और कोरस कौन है, और जब लीड सिंगर गाता है वो साथ में ही गाने लगते हैं। तो कुछ समय बाद ऐसा हो गया, कॉन्टिन्यूस लोग गा रहे थे, ऐसा कुछ है ही नहीं कि पहले कोई लीड करेगा फिर कोरस में गाएंगे, एवरीवन इज सिंगिंग, सब गा रहे हैं। तो एक कॉन्टिन्यूस कीर्तन का वातावरण हो गया। और दोपहर का समय है और बोलते हैं सौ से ऊपर लोग एकत्रित हो गए और कम से कम बारह या बारह से चौदह जो म्यूजिशियंस थे वहां बजा रहे थे। और पहले हम बता चुके हैं उसी बगीचे में एक गैजीबो था, वहां पे लोग ड्रम बजा रहे थे, वो ड्रम का आवाज बैकग्राउंड में चल रहा है, लेकिन पार्क के ये कोने में एक अलग कीर्तन चालू हो गया जहां दस बारह चौदह म्यूजिशियंस अलग अलग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजा रहे हैं, प्रभुपाद जी हरे कृष्ण, और कॉन्टिन्यूस ध्वनि चल रही है। और उस उसमें सब लोग स्वामी जी को देख रहे हैं और स्वामी जी अपने जप में इतने इंटेंस हैं, उनके आईब्रोज के बीच में एक इंटेंसिटी दिख रहा है, उनके टेम्पल्स में जो उनकी वेन्स हैं, वो बोलते हैं ना, सब नसें उठ के खड़े खड़ी हो गई हैं, दिख रही हैं बिल्कुल इरेक्ट, ऐसा स्ट्रांग प्रोट्रूडिंग, उनके माथे पे दिख रहा है कैसा इंटेंसिटी है उनके गाने में। और <laughs> बोलते हैं कम से कम प्रभुपाद जी गाते गए गाते गए, कई घंटों तक ये पूरा प्रोग्राम चला। वहां यहां तक कि जब इतने लोग को एकत्रित देखा, कुछ आइसक्रीम बेचने वाला व्यक्ति भी वहां पे आ गया। और वर्णन किया है प्रभुपाद के आसपास कौन लोग थे। प्रभुपाद के पास पास कुछ ब्लॉन्ड हेयर के कुछ लड़के खड़े थे, चार पांच या छह साल के, वो आके बैठ गए। एक यंग पॉलिश बॉय था, वो आके घूर के देख रहा है ये क्या चीज है। कोई आया, उसने आके कुछ धूप आदि जलाना शुरू कर दिया, और वो कोयले में जो धूप जलती है उसके इत्यादि से धुआं धुआं हो गया, खुशबूदार वातावरण हो गया, और ऐसा करके एक अलग वातावरण बन गया उधर पूरा। इतना अच्छा रिस्पॉन्स देख के स्वामी जी ने अपने शिष्यों को इशारा किया, नाचना शुरू करो, कम ऑन स्टार्ट डांसिंग। सबसे पहले स्त्रयधीश नामक, बहुत लंबे थे, पतले से थे, शिष्य थे उनके, वो खड़े हो गए और उनके जो जीन्स का बैक पॉकेट था उसमें बहुत सारे पैम्फलेट्स थे, जिस पैम्फलेट्स पे जो हमने पहले चर्चा किया, stay high forever no coming down, वो सब पैम्फलेट्स उनकी पॉकेट में बहुत सारे पड़े थे बांटने के लिए, और वो नाचने लगे। तभी उस समय दो भक्त खड़े हो गए, अच्युतानंद और ब्रह्मानंद। अच्युतानंद कर्ली हेयर्स बोलते हैं उनके थे, ब्लैक टर्टल नेक टी शर्ट पहन के रखा था और गले में जप माला लटक रही थी, और वो अच्युतानंद खड़े हो गए और दूसरी तरफ ब्रह्मानंद खड़े हो गए और दोनों एक दूसरे को सामने फेस करके कीर्तन कर रहे हैं। और मानो जैसे कि महाप्रभु और नित्यानंद प्रभु गौर निताई साथ में खड़े हैं, नाच रहे हैं। बहुत सुंदर चैतन्य महाप्रभु की लीला में से दो भक्त कीर्तन कर रहे हैं। और कुछ बाकी के शिष्य थे, उन्होंने स्वामी स्टेप में right foot left foot right foot left foot ऐसा डांस शुरू किया। अच्छा, अभी देखिए ये सब नए नए शिष्य हैं, इनको मालूम नहीं कब तक नाचना है। तो ब्रह्मानंद बोलते हैं मेरे को तो मालूम ही नहीं अभी बैठूं कि नहीं बैठूं, क्योंकि थोड़ा देर नाच लिया लेकिन स्वामी जी तो मृदंग बजाते जा रहे हैं, बजाते जा रहे हैं, बजाते जा रहे हैं, और मैं सोच रहा था अगर मैं बैठ गया तो शायद गुरु के प्रति अपराध हो जाएगा। तो ब्रह्मानंद बोले एक घंटा हो गया लेकिन मैं नाचता गया, नाचता गया, नाचता गया। और स्वामी जी धीरे धीरे बाकी लोग को भी एनकरेज करे, आप भी नाचो, आप भी नाचो। और कुछ लोग तो ऐसे नाच रहे थे मानो पूर्ण रूप से नशे में हैं और एक समाधि में चले गए हैं। हरे कृष्णा हरे कृष्ण, आंखें बंद हैं और मानो झूम रहे हैं म्यूजिक के साथ। और सब लोग अलग-अलग कोने में अलग-अलग भाव दिख रहा था। एक कन्या थी, वो अपनी आंखें बंद करके हाथ में कुछ उनके हिसाब के करताल सिंबल्स लिए हुए और आंखें बंद करके झूम रही थी। और दूसरी तरफ एक वृद्ध महिला, वो लगातार इस यंग कन्या को देख रही थी कि इसे क्या हुआ है, कीर्तन का क्या प्रभाव हुआ है इसके ऊपर। और छोटे-छोटे समूह थे कुछ महिलाओं के, वो बातें कर रहे थे, अरे उसको देख, अरे वो कैसे नाच रहा है, अरे उसको देख वो कैसे बैठा है, अरे उसको देख, ऐसी बातचीत चल रही थी। और केवल एक व्यक्ति थे जो धोती में थे, कीर्तनानंद। लोग बोल रहे थे अरे ये तो स्वामी जी का यंग वर्जन है, यंग वर्जन ऑफ स्वामी जी। और दोपहर का समय है, ऑटम सीजन है, और बोलते हैं वृक्षों में ज़्यादा पत्ते वत्ते नहीं है, तो ऊपर से जो धूप है वो वृक्षों से होती है, या पत्ते हैं लेकिन वो उसकी जो एक सूरज का शेडो सब जगह पड़ रहा है वृक्षों से होते हुए, ऐसा वातावरण बताया है। और लगभग दोपहर के चार बज गए और प्रभुपाद जी कीर्तन करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। और फिर एक समय प्रभुपाद जी समाप्त किए कीर्तन, और प्रभुपाद जी सीधा इरेक्ट खड़े हो गए, मानो अभी स्पीच देंगे, स्पीच ऑफ द लीडर. और प्रभुपाद जी बताते हैं ये हरे कृष्ण कीर्तन को श्री चैतन्य महाप्रभु ने प्रचार शुरू किया है, और इस हरा का मतलब क्या है, कृष्ण का मतलब क्या है, राम का मतलब क्या है, पूरे महामंत्र का मतलब समझाते हैं। और सारे शिष्य उधर बैठ के सुन रहे हैं।
एक शिष्य राय राम है, देखिए प्रभुपाद जी लेक्चर दे रहे हैं, प्रभुपाद जी के पीछे वृक्ष है, उधर से सूरज आ रहा है, सामने राय राम बैठे हैं, राय राम प्रभुपाद जी को ऐसा देख रहे हैं क्योंकि सूरज है। दूसरे एक शिष्य हैं, वो बिल्कुल ध्यान से सुन रहे हैं ऐसा कान करके। तो सब लोग अपने तरीके से स्वामी जी को सुनने की कोशिश कर रहे हैं और स्वामी जी वहां पे ऐसा, और पूरा वातावरण दिया है कि स्वामी जी के पास में कौन खड़ा है, अलग-अलग लोग के चेहरे पे अलग-अलग एक्सप्रेशन है, वो समझने की कोशिश कर रहे हैं ये सब क्या है। और आपको तो मालूम ही है, हम जब नए होते हैं तो फिलॉसफी तो कुछ हमारे भेजे में घुसता नहीं है। तो कुछ लोग धीरे-धीरे निकलने लगे, बोले ये क्या बोल रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा। क्योंकि ज्ञान को अंदर बुद्धि में प्रवेश करने के लिए बहुत सत्वगुण चाहिए, प्योर लाइफस्टाइल चाहिए। इसलिए पहले कीर्तन, कीर्तन के द्वारा चेतना शुद्ध होगी तो कुछ ज्ञान अंदर घुसेगा। तो कीर्तन में काफी लोग एकत्रित हो गए कि म्यूजिक भी है, लेकिन कीर्तन बंद हुआ, धीरे धीरे लोग जाने लगे। लेक्चर में सबको रुचि नहीं थी, कथा में सबको रुचि नहीं थी। स्वामी जी कथा में बताने लगे कि तीन प्रकार के प्लेटफॉर्म होते हैं, तीन प्रकार के स्तर होते हैं, sensual platform, mental platform, intellectual platform. लेकिन इन सबसे परे एक स्पिरिचुअल प्लेटफॉर्म होता है और हरे कृष्णा आपको स्पिरिचुअल प्लेटफॉर्म में चले जाता है जिसमें कोई नशे की जरूरत नहीं है। और स्वामी जी बताइए, अपना एड्रेस दिए, 26 सेकेंड एवेन्यू पे लेक्चर होते हैं, आप सब वहां पे भाग लेने के लिए जरूर आइए। और फिर से प्रभुपाद जी बैठ गए, लेक्चर कंप्लीट किया और वहीं पे फिर से कीर्तन शुरू किया। बोलते हैं 70 साल के व्यक्ति हैं, अपने आप मृदंग बजा रहे हैं, इतना मेहनत लग रहा है, उनकी हेल्थ को रिस्क हो सकता है, ऑलरेडी 2 बार हार्ट अटैक हो चुका है, लेकिन प्रभुपाद जी को ये सब की परवाह नहीं। पहली बार मौका मिला है, जिस मौके का वो 45 साल से वेट कर रहे थे, गुरु जी का ऑर्डर मिला 2022 में, तब से वेट कर रहे थे और आज वो चांस मिला है। मानो पूर्ण कृष्ण भक्ति अपने हृदय की उस समय, अ, बरसा देना चाहते हैं। टॉम्पकिन स्क्वायर पार्क में first time he has got chance now. और प्रभुपाद जी सोच रहे हैं इतने अमेरिकन लोगों ने गीता पे कितनी टिप्पणियां लिखी हैं, इंग्लिश में कमेंट्री लिखी हैं, लेकिन हंड्रेड्स ऑफ कमेंट्रीज गीता पे लिखी गई हैं, लेकिन किसी ने गीता के सार संकीर्तन के बारे में, सततम कीर्तयंतो माम, इसके बारे में किसी ने नहीं बताया। आज वो चांस मिला है। और मन में ये भी सोच रहे हैं कि चैतन्य महाप्रभु की इच्छा है, शास्त्रों की इच्छा है, लेकिन आज भी अगर भारत के ब्राह्मणों से पूछेंगे तो बोले ये स्वामी जी क्या कर रहे हैं, पतित जीवों के बीच में जाके बैठ गए, मांसाहार व्याभिचार करने वाले लोगों के बीच में जाके बैठ गए, आपने अपनी पवित्रता भंग कर दी। लेकिन प्रभुपाद जी को मालूम है, these are the thoughts of narrow minded people.
Prabhupada जी को मालूम है शास्त्रों में क्या दिया है, शास्त्रों का सार क्या है। बिना कुछ डर के, बिना कुछ चिंता के सीधा माया की गुफा में जाके, सीधा माया के किले में जाके बैठे हैं लोगों के भ्रम को तोड़ने के लिए। जो कि भागवतम में दिया है, कृष्ण भक्ति बांटते समय किसी जात पात को, किसी के अतीत को, पास्ट को नहीं देखना चाहिए। हर कम्युनिटी, हर जाति के लिए ये ज्ञान है, क्योंकि सभी तो स्पिरिचुअल सोल हैं, कृष्ण के भाग हैं। सबका लक्ष्य है कृष्ण के साथ सेवा करना, कृष्ण की सेवा करना। इस प्रकार से उस दिन कई घंटों कीर्तन चला। काफी लेट स्वामी जी ने कीर्तन समाप्त किया। वहां से वापस अपने जो उनका छोटा सा मंदिर था, स्टोर फ्रंट था, वहां पे आए। और जब प्रभुपाद जी वापस आए, आप सोचिए प्रभुपाद जी की अनाउंसमेंट का कितना बड़ा प्रभाव था। पहले से कुछ लोग प्रभुपाद जी के कमरे के बाहर आके खड़े थे और वेट कर रहे थे ताला कब खोलेंगे। पहले से कुछ लोग वहां पे आके खड़े थे और कुछ लोग शर्मा के सड़क पे चल रहे थे कि जाएं नहीं जाएं, जाएं नहीं जाएं, एक बार कुछ लोग को बैठने दो, फिर अगर हिम्मत हुई तो हम भी जाएंगे। कुछ लोग ऐसा भी था, क्योंकि लोगों को कॉन्फिडेंस नहीं था कि क्या चीज है। जब प्रभुपाद जी ने ताला खोला, मैचलेस में जाके बैठ गए, काफी सारे नए लोग आके बैठ गए। प्रभुपाद जी ने बढ़िया लेक्चर दिया वहां पे, और प्रभुपाद जी के मुख से एक एक श्लोक ऐसे निकल रहा था, बोलते हैं जैसे किसी के लिए it was very free flowing स्वभाव, जैसे गंगा बहती है, नदी बहती है, ऐसे श्लोक पे श्लोक निकल रहे थे। और बोलते हैं इतना लंबा दिन था, बाहर गए, कीर्तन किया, इतना समय बिताया, लेक्चर वहां दिया, यहाँ लेक्चर दिया। और बोलते हैं उसके बाद धीरे धीरे रात का दस बज चुका था, जहां प्रभुपाद जी बैठे लेक्चर दे रहे थे वहीं पे चटाई पे लेट गए और बोलते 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 वहीं सो गए। और जितने लोग बैठे थे बोलते हैं वो धीरे धीरे दबे पांव बाहर निकल गए कि अभी स्वामी जी थक गए हैं, सो गए हैं, उनको विश्राम करने दो। Everybody moved out of the Swami ji's room. और ये एक बहुत बड़ा विक्ट्री था अमेरिका में। टॉमकिन स्क्वायर पार्क में पहला हरिनाम अनुभव करवाया। कुछ भक्तों ने बोला स्वामी जी ऐसा हरिनाम तो रोज होना चाहिए, we should have every day, क्योंकि इतना पॉपुलर होने लगा। हयग्रीव बोलते हैं it was Hare Krishna explosion. Actually लोगों ने बोला हर हफ्ता होना चाहिए, प्रभुपाद जी ने बोला हर हफ्ता नहीं, हर रोज होना चाहिए, एवरी डे जाओ हरिनाम करके आओ। और तब से उस एरिया में हरे कृष्णा एक्सप्लोजन हो गया। लोग ऐसा आकर्षित होने लगे, सोचने लगे एक तो ये लोग नशा नहीं करते, ऊपर से सबसे ज्यादा खुश यही लोग दिखते हैं, ऊपर से फ्री फूड बांटते हैं, ऊपर से फ्री नॉलेज बांटते हैं, ऊपर से फ्री प्लेस टू स्टे। कुछ लोग आके रात को वहां रह के भी जाते थे फ्री में। क्या बात है, ये तो बढ़िया चीज है। तो उस जगह का फेम बढ़ने लगा।
तो इस प्रकार से ये जो बड़ा सुंदर Srila Prabhupada जी ने प्रभाव किया, तो आज की कथा को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। इसके बाद क्या हुआ, अगला क्या, एक से बढ़िया एक रोमांच जो प्रभुपाद जी ने किया, अलग-अलग समय पे दीक्षा दिया, विवाह किया, दूसरा दीक्षा दिया, सेलिब्रिटीज से मिले। बोलते हैं इसके बाद दो और लोग आए, एलन जिन्सबर्ग दो लोग को लेके आए जिनका मेन फिलॉसफी था सेक्स एंजॉयमेंट, मैथुन का प्रचार था उनका। यहां तक कि वो जितने गाने लिखते थे वो अलग-अलग प्रकार का म्यूजिक कंपोज करते थे, और वो म्यूजिक का मेन थीम था सब अश्लील बातें करना, अश्लीलता का प्रचार। तो जब वो प्रभुपाद, वो भी उन दिनों के सेलिब्रिटी थे, क्योंकि उस समय प्रचार तो यही था, नशा और मैथुन। तो अभी ये लोग आ गए प्रभुपाद जी से मिलने। प्रभुपाद जी ने ऐसा लेक्चर दिया सेक्स लाइफ के अगेंस्ट, इलिसिट सेक्स के अगेंस्ट जो प्रभुपाद जी ने लेक्चर दिया। प्रभुपाद जी सीधा, अभी देखिए सामने ऐसे लोग आए हैं जो ऐसे गीत लिखते हैं, गीत बोले या अपना गाना पोएट लिखते हैं, और वो पोयम में क्या होता है कि कैसे अश्लीलता is the theme of life, जीवन का लक्ष्य यही है। तो प्रभुपाद जी ने बोला, यमुनाचार्य बोलते हैं कि जब मैं सेक्स लाइफ के बारे में सोचता हूं, मैथुन के बारे में सोचता हूं, तो आई स्पिट एट इट, मैं थूकता हूं। ये बात प्रभुपाद जी इन अमेरिकन्स के सामने बोल रहे हैं, यमुनाचार्य का श्लोक। और उमापति जो प्रभुपाद जी के शिष्य हैं, उन्होंने बोला कि अमेरिकन्स को ये बात सुननी अच्छी नहीं लगती कि मैथुन केवल संतान उत्पत्ति के लिए है, भोग विलास की इच्छा के लिए नहीं होना चाहिए। भक्ति वेदांत स्वामी तो उत्तर दिए, मैं अपना फिलॉसफी अमेरिकन्स को प्रसन्न करने के लिए बदल नहीं सकता, मेरा जो फिलॉसफी है मैं सीना तान के प्रचार करूंगा उसका। उधर एक iskcon अटॉर्नी थे जो iskcon स्थापना में मदद किए थे, स्टीव गोल्डस्मिथ, उनको यह आइडिया अच्छा नहीं लगा था। जब प्रभुपाद ने बोला sex should only be with one's wife, उनको स्वामी जी ने ये बात बोला, स्टीव गोल्डस्मिथ को अच्छा नहीं लगा। अभी देखिए अटॉर्नी है, एक सपोर्टर है iskcon के, एक iskcon को स्थापना में मदद कर रहे हैं, लेकिन प्रभुपाद ने उन सपोर्टर को प्रसन्न करने के लिए, उन जो फेवरेट व्यक्ति हैं या जो फेवरेट नहीं बोलूंगा, फेवरेबल इन्फ्लुएंशियल व्यक्ति हैं, प्रभावशाली व्यक्ति हैं, उनको प्रसन्न करने के लिए प्रभुपाद जी ने अपना फिलॉसफी नहीं बदला।
गोल्डस्मिथ बोलते हैं Prabhupada ji sex is a strong force, अगर व्यक्ति अपनी इच्छाओं को पूर्ण पूर्ण नहीं करेगा तो ये उसके लिए अच्छा नहीं है, मानसिक रूप से बीमार हो जाएगा। स्टीव गोल्डस्मिथ बोलते हैं क्योंकि लोग अपना मैथुन इच्छा पूर्ण नहीं करते, यही कारण है बड़े बड़े युद्ध होने का। प्रभुपाद जी बोले युद्ध होने का कारण है कि लोग मांसाहार करते हैं, और जो मांसाहार करेगा उसके अंदर वासनाएं उत्पन्न होंगी, वो व्याभिचार भी करेगा, और यही मांसाहार, व्याभिचार, जुआ इत्यादि कारण है विश्व युद्ध के। अगर ये चार नियम पालन कर ले समाज तो विश्व युद्ध नहीं होंगे। तो इस प्रकार से प्रभुपाद जी पूर्ण हिम्मत से, चाहे कोई कितना ही प्रभावशाली हो, कितना ही बड़ा iskcon को सपोर्ट मिल रहा हो, उनका फिलॉसफी नहीं बदलेंगे। व्यक्तिगत रूप से लोगों को एकोमोडेट कर लेंगे, लेकिन इतना उनको अवगत करा देंगे कि असली फिलॉसफी क्या है, what is the gold standard. ऐसा Srila Prabhupada जी का था। व्यास आसन पे वेरी ट्रू टू फिलॉसफी, लेकिन व्यक्तिगत रूप से वेरी एकोमोडेटिंग, हर प्रकार के व्यक्ति को चांस दिया उन्होंने। बोलो Srila Prabhupada की जय, समवेत भक्त वृंद की जय। हरे।